अस्सलाम वालेकुम गाइस, हमजा ज़हर। तो आज की इस वीडियो में गाइस आपको बताऊंगा कि क्या प्राइसेस चल रहे हैं यूज्ड आईफोन के, और आज की इस वीडियो में हम करेंगे सारी ही सीरीज़ को cover from iPhone 7 to iPhone 13 Pro Max। और ये जो प्राइस है वो करंटली मार्केट के हैं। अभी थोड़ी देर पहले ही मैं मार्केट से आया हूँ और मैंने काफ़ी ज़्यादा शॉप्स पर विजिट किया है और उन सभी के प्राइस मैं आपको बताने चाह रहा हूँ। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी करंटली जो मार्केट की सिचुएशन है गाइस वो इतनी अच्छी नहीं है। काफ़ी शॉप्स पर स्टॉक अवेलेबल नहीं है, वो किसी और शॉप से लेके आपको फ़ोन अरेंज करवा देते हैं, और जिनके पास है भी तो उनके पास स्टॉक काफ़ी ख़राब है या काफ़ी कम है। तो ये चीज़ें भी चल रही हैं, लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद भी यहाँ पे मैंने एक टोटल लिस्ट बना ली है जो कि मैंने प्रॉपर सर्वे किया था मार्केट का, और अब मैं वो लिस्ट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि जो non PTA और PTA iPhones की मार्केट है वो क्या है करंटली। अगर आपने कोई भी लेटेस्ट आईफोन बाय करना है तो वो आपको कितने में मिलेगा। तो गाइस यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं iPhone 7 सीरीज़ से। और जब मैं मार्केट में गया तो यार मैंने देखा iPhone 7 कोई इतना ज़्यादा वहाँ पे अवेलेबल नहीं था, और कुछ शॉप्स पे ये काफ़ी ख़राब कंडीशन में अवेलेबल था, बट यहाँ पे कुछ शॉप्स पे ये अवेलेबल भी था और जो उसकी कीमत थी वो मुझे 25K से लेके 30K या कुछ शॉपकीपर्स 35K तक भी आस्क कर रहे थे। तो मतलब कि अभी जो मार्केट की सिचुएशन है वो आपको iPhone 7 पच्चीस हज़ार रुपये से लेके तीस हज़ार रुपये तक PTA approved मिल जाएगा। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो छोटे मॉडल्स हैं ये सारे मोस्टली आपको PTA approved ही मिलेंगे मार्केट में। Non PTA kits अभी इनकी इतनी आ नहीं रही because जो करंट सिचुएशन है हमारी इकॉनमी की वो आपको बेहतर आइडिया है इस चीज़ का। तो यहाँ पे इंपोर्ट सारी बंद है। तो ये मार्केट में जितने भी फ़ोन सर्कुलेट हो रहे हैं ये यूज्ड फ़ोन्स हैं जो कि खुद ही लोगों ने यूज़ किए हुए हैं, मतलब कि इंपोर्टेड फ़ोन्स कम है। अब हम बात करते हैं iPhone 7 Plus पे। तो गाइस iPhone 7 Plus की जो मुझे मार्केट में कीमत देखने को मिली काफ़ी सर्वे करने के बाद, वो 35K to लेके 45K तक ये फ़ोन मिल रहा है मार्केट में। कुछ लोग अगेन इस इकोनॉमिक क्राइसिस का फ़ायदा भी उठा रहे हैं, जो चीज़ की कीमत है उससे बहुत ज़्यादा वो आस्क करते हैं। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में भी बताया था कि यहाँ पे अगर कोई फ़ोन काफ़ी शॉर्ट है और वो कम है, like iPhone 7 Plus PTA approved अगर आप देखने जाओ तो वो थोड़ा सा कम है as compare to the other models. तो गाइस उसका कुछ लोग 55K तक भी मांग रहे हैं, जो कि बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं करती प्राइस। तो अगर ओवरऑल मैं एवरेज निकालूं तो यार अगर आपने iPhone 7 Plus बाई करना है तो अभी की जो मार्केट है उसमें आपको 35 से लेके पैंतालीस हज़ार रुपये तक ये फ़ोन देखने को मिल जाएगा। तो नेक्स्ट जो आईफोन है वो है iPhone 8। iPhone 8 भी बहुत ही ज़्यादा कम था, ये फ़ोन मुझे बहुत कम देखने को मिला, सिर्फ किसी किसी शॉप पे ये फ़ोन अवेलेबल था और इसकी जो कीमत मुझे देखने को मिली वो थी 35K to 40K तक। और ये मैं PTA approved iPhone 8 की जो कीमत है आपको बता रहा हूँ। एंड एक चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा, ये जितने भी प्राइसेस मैं गाइस आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ ये बिल्कुल वेरीज कर सकते हैं, ये कम ज़्यादा भी हो सकते हैं, ज़्यादा ही खैर होंगे, कम तो मुझे नहीं लगता जो अभी करंटली सिचुएशन हो रही है कि ये कम मिलेंगे, बट यहाँ पे आपको 35 से लेके चालीस हज़ार रुपये तक iPhone 8 देखने को मिल सकता है मार्केट में। अगर हम बात करें iPhone 8 Plus की तो गाइस ये भी PTA approved आपको पैंतालीस से पचास, पचपन या इवन साठ तक भी देखने को मिल सकता है depending upon the condition, accessory, storage और ओवरऑल उस फ़ोन की जो है वो बैटरी हेल्थ कितनी है, ट्रू टोन वगैरह। अब जिस मॉडल के बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ, one of the most popular iPhone है ये यूज़ मार्केट का करंटली अभी इस सिचुएशन में भी, और ये आपको इजीली मिल जाएगा। इस फ़ोन को मैंने वैसे हर शॉप पे देखा है और ये बहुत ही ज़्यादा जो है वो कॉमन हो चुका है, अब वो है आईफोन एक्स। तो आईफोन एक्स में गाइस दो कैटेगरी हैं, पीटीए की और non pta की। तो गाइस जो PTA approved iPhone है वो आपको सेवेंटी के टू एटी फाइव के तक मिल सकता है मार्केट में। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी करंटली PTA approved iPhone बहुत ही कम था मार्केट में। non pta फिर भी आपको मिल जाएगा, लेकिन जो PTA approved है वो थोड़ा सा कम था और वो किसी किसी शॉप के पास था और वो लिटरली इतने का दे रहे थे कि जितने में यार थोड़े टाइम पहले iPhone XS PTA में आ जाता था। तो मतलब कि यार आपको 85 के या समटाइम्स कुछ सेलर्स 88 के तक भी जो है वो इसकी डिमांड करते हैं। लेकिन अगर आपका बजट सेवेंटी के टू एटी फाइव के तक है तो आपको इस रेंज में आईफोन एक्स यानी कि आईफोन 10 PTA approved देखने को मिल सकता है। और यही फ़ोन अगर आप non pta की तरफ जाओगे तो यार आपको ये पचास से साठ हज़ार तक जा सकता है, depending upon the condition, accessories and storage of course. और अब मैं मूव करूँ अगर आईफोन XR पे, तो ये भी फ़ोन आपको मार्केट में मिल जाएगा। थोड़ा सा रेयर है ये, ये ओवरऑल फ़ोन भी आ, हर शॉपकीपर के पास नहीं होता, कुछ स्पेसिफिक लोग इसको जो है वो इंपोर्ट करते हैं। और अगर हम iPhone XR की बात करें तो ये भी आपको मोस्टली इंपोर्टेड यानी कि non pta iPhone ही मिलेगा। और अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो यार ये चालीस से पचपन हज़ार रुपये तक आपको जो है वो non pta देखने को मिल सकता है। अगेन मैं आपको बताना चाहूँगा ये जो प्राइजेज़ हैं वो वेरी कर सकती हैं depending upon the condition, accessories and storage and other things as well. और नेक्स्ट आईफोन पर जाने से पहले यार इस वीडियो को बनाने में मेरी काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगी है। पहले मैं मार्केट गया, फिर सर्वे किया, फिर काफ़ी ज़्यादा शॉप्स में मैंने विजिट किया। मैंने ट्राई तो की कि मैं कुछ शॉप्स की जो है वो इंटरव्यू बना सकूँ, वीडियो बना सकूँ, लेकिन उनके पास स्टॉक अवेलेबल नहीं था। ये जो सारा मैंने आपको प्राइजेस का बताया है ये काफ़ी ज़्यादा मतलब ढूंढने के बाद और सारी एवरेज निकालने के बाद ही मैंने प्राइस बताई है। तो अगर आपको ये मेरी एफर्ट अच्छी लगती है और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे पेज को जो है वो लाइक कर सकते हो। और अब मैं आपको बताना चाहूँगा जो नेक्स्ट आईफोन है हमारे पास वो है आईफोन XS। तो आईफोन XS की अगर हम बात करें तो यार PTA approved में ये फ़ोन आपको नब्बे हज़ार से लेके एक लाख तक का मिल सकता है। और अगर आप non pta में लेने जा रहे हो तो यही फ़ोन आपको कम बेश पचपन हज़ार से लेके पैंसठ या साठ हज़ार रुपये तक का मिल सकता है। और अब मैं आपको बताना चाहूँगा आईफोन XS MAX की प्राइस। और अगर हम iPhone XS MAX की बात करें तो गाइस ये फ़ोन आपको PTA approved एक लाख पाँच हज़ार रुपये से लेके एक लाख पंद्रह हज़ार रुपये तक का मिल सकता है। और अगर हम non pta की बात करें तो आपको यही फ़ोन सेवेंटी एट के से लेके एटी फाइव के तक का मिल सकता है iPhone XS Max non PTA। Guys अब मैं आपको बताता हूँ iPhone 11 के क्या प्राइस चल रहे हैं। iPhone 11 के जो मार्केट प्राइस हैं अभी करंटली non pta वो आपको एटी के से लेके एटी फाइव के तक का मिल सकता है। अब देखो ये जो मैंने आपको बताया ना प्राइस, इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती हैं। आ, कुछ शॉप्स में ये फ़ोन मुझे सत्तर में भी मिल रहा था, पचहत्तर में भी मिल रहा था। अब वो फ़ोन थे जेवी फ़ोन। ये जो प्राइस मैंने आपको बताया ये हो सकता है सिक्सटी फोर जी बी वाले वेरिएंट के हों या वन ट्वेंटी एट जी बी वाले फैक्ट्री अनलॉक के वेरिएंट हो। तो अगर आप जितनी जो है वो लो स्पेक्स लोगे, मतलब कि सिक्सटी फोर जी बी अगर आप बाई करते हो और वो जे वी होता है तो आपको वो सबसे ज़्यादा सस्ता मिल सकता है। लेकिन अगर आप एक नॉर्मल आईफोन लेना चाहते हो जिसमें सिम टाइम भी अवेलेबल हो तो उसकी जो प्राइस है वो मैंने आपको बता दी है, eighty K to eighty five K तक का आपको ये फ़ोन जो है वो देखने को मिल सकता है मार्केट में। ये non PTA की प्राइस है बाय the way. और गाइस अगर हम iPhone 11 Pro की बात करें तो वो PTA approved आपको मिल सकता है एक लाख पचास हज़ार रुपये से लेके एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये तक। और अगर हम इस फ़ोन की प्राइस की बात करें non PTA में तो आपको पचानवे हज़ार रुपये से लेके एक लाख पाँच हज़ार रुपये तक का ये फ़ोन non PTA में देखने को मिल सकता है। और अगर हम iPhone 11 Pro Max की बात करें तो आपको iPhone 11 Pro Max PTA approved एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये से लेके एक लाख पचासी हज़ार रुपये तक का देखने को मिल सकता है। ये फ़ोन थोड़े टाइम पहले मुझे याद है काफ़ी ज़्यादा सस्ता होता था। मतलब यार आप देखो कि iPhone 11 Pro Max PTA approved आपको एक लाख पचासी हज़ार रुपये तक का मिल रहा है, तो आगे जो बड़े फ़ोन हैं उनकी क्या सिचुएशन होगी। और अगर आपने iPhone 11 Pro Max non PTA में लेना है तो कमोबेश आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख तीस हज़ार रुपये तक का मिल सकता है। ये फ़ोन थोड़े टाइम पहले मुझे अच्छे तरीके से याद है एक लाख पाँच, एक लाख दस तक का ईजीली मिल जाता था। बट यहाँ पे जो काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद जो हमारी सिचुएशन मार्केट की है वो ख़राब हो चुकी हुई है। और आप इन फ़ोन्स की कीमत देखो, मतलब मुझे तो नहीं लगता ये जस्टिफाई भी कर रहे हैं अपने प्राइस, बट अभी की ये जो मार्केट है, बल्कि कुछ लोग तो इससे भी ज़्यादा महंगा दे रहे हैं। ये तो एक नॉर्मल एवरेज प्राइस है। अगर आप मार्केट में सर्वे करोगे तो आपको आफ्टर बार्गेनिंग ये प्राइस या इससे थोड़ा सा लेस भी देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आपने iPhone 12 non PTA में बाय करना है तो आपको ये फ़ोन एक लाख दस हज़ार रुपये से लेके एक लाख बीस हज़ार रुपये तक का मिल सकता है। iPhone 12 Pro की बात करें तो यार एक लाख चालीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख पचास पचपन तक का ये फ़ोन आपको non PTA में देखने को मिल सकता है। iPhone 12 Pro Max की बात करें तो गाइस एक लाख पैंसठ हज़ार से एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये तक ये फ़ोन आपको non PTA में देखने को मिल सकता है। अगेन जो मैंने आपको चीज़ें बताई, अगर आप जेवी लोगे, अगर आप वो वाला फ़ोन लोगे जिसमें सिम टाइम कंप्लीट हो चुका होगा, जिसकी बैटरी हेल्थ कम होगी, तो ये सारी ही चीज़ें, ये जो प्राइस हैं वो थोड़े बहुत डिक्रीज़ ज़रूर होंगे। और अगर आप कोई ऐसा फ़ोन लेते हो जो जिसके साथ एक्सेसरीज़ हैं, पाँच सौ बारह जी बी स्टोरेज है, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज है, बिल्कुल न्यू कंडीशन है, तो ऑफकोर्स उसके प्राइस भी उसके अकॉर्डिंगली होंगे। बट ऑन एन एवरेज आपको ये प्राइस जो है वो करंटली मार्केट की सिचुएशन के मुताबिक मैंने आपको बताई है। और लास्ट बट not least वही वाला मॉडल जो मेरे पास iPhone 13 Pro Max, इसकी जो प्राइस अभी मार्केट में चल रही है non PTA की गाइस वो दो लाख दस हज़ार रुपये से लेके ये फ़ोन दो लाख बीस हज़ार या दो लाख पच्चीस, इवन कुछ सेलर्स इसको दो लाख तीस हज़ार रुपये तक भी सेल कर रहे हैं। तो गाइस ये करंट प्राइजेस थे आईफोन के, और इसके बारे में आपके क्या थॉट्स हैं मुझे नीचे ज़रूर बताना। मेरे जो थॉट्स हैं वो मैंने आपको बता दिया कि ये जो प्राइस है वो बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। आज से ये ज़्यादा नहीं तो दो तीन महीने पहले ही अगर हम देखें तो ये बीस पच्चीस हज़ार रुपये कम होती थी इनकी कीमत, बट अब जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसकी रीज़न तो आप लोगों को पता ही है, हम क्या ही बात कर रहे हैं उस टॉपिक पे। लेकिन यहाँ पे इंपोर्ट भी बैन हुई हुई है, जिसकी वजह से जो यूज़ मार्केट है वो इतनी चल भी नहीं रही, इतनी ग्रो भी नहीं कर रही, और जो ब्रांड न्यू फ़ोन्स हैं वो आपको पता है लॉन्च हो भी नहीं रहे। तो बस जिसके पास जो फ़ोन है या तो उसने होल्ड किया हुआ है या जो सेल भी कर रहा है, तो आपके सामने यह सिचुएशन। और गाइज I hope यार ये वीडियो आपको जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल लगी होगी। इस वीडियो से आपने ज़रूर कुछ ना कुछ न्यू ज़रूर सीखा होगा।
अगेन अगर आपको मेरी एफर्ट अच्छी लगती है और आपको इस तरह का कंटेंट टू the point अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसको भी लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप मेरे से डायरेक्टली INSTAGRAM पर भी पूछ सकते हो और नीचे कमेंट्स भी ज़रूर कर देना। आज के लिए इतने, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then good bye, अल्लाह हाफिज़।